Welcome to Learn to Actualize channel. My name is Hebie Mann and आज हम लर्न करेंगे कि कैसे India में Mughal empire establish हुआ और पहला उनका बादशाह कौन था। सो, पहला उनका बादशाह कौन था? बाबर। ठीक है, और बाबर का बर्थ कब हुआ था हम सबको याद है। किस दिन हम सारे जाने वो एक प्यार वाला दिन मनाते होते हैं, एक दूसरे को गिफ्ट देते होते हैं, हार्ट देते होते हैं। कौन सा दिन होता है? फोर्टीन फेब। ठीक है, तो उसके बाद तब that time जब बाबर अपने यंग एज में था तब India का बादशाह कौन था? इब्राहिम
हम्म शाबाश।
लोदी। सो बेसिकली लोदी वंश का तब राज था India में। ठीक है, सो इब्राहिम लोदी अपने टाइम का सबसे एजुकेटेड राजा बना था। पहले जो उसके पहले वाले जितने भी राजा थे वो उतने एजुकेटेड नहीं थे जितना इब्राहिम लोदी एजुकेटेड था। उसने बहुत किताबें पढ़ी थी, बहुत सी तब की ज़माने की पढ़ाई की हुई थी। लेकिन एजुकेटेड होना बेसिकली तो एजुकेटेड का मतलब वही होता है कि जिसको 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 लाइफ में जीने के जीना आ जाता है कि कैसे करना, how to deal with others, how to deal with yourself. ठीक है, लेकिन ये वैसे तो बहुत एजुकेटेड था लेकिन इसको अपनी पॉपुलेशन के साथ डील करना नहीं आता था। He he was not a good king. ठीक है, तो सबसे पहले इसने आते क्या किया कि चलो हम सारे दिल्ली में क्या बैठे कैपिटल बना के बैठे, हम कहीं और जाके कैपिटल बनाएंगे। सो, जब हम एक जगह से दूसरी जगह कैपिटल बनाते हैं तो क्या होता है, खर्चा बढ़ता है, सारी चीज़ें वहाँ ट्रांसफ़र होनी है, कितना खर्चा, खेचल, कहाँ हमें पता हो कि हमारा घर वहाँ पास है, प्रॉपर्टी के रेट्स, ये बहुत कुछ होता है, we all understand. ठीक है, दूसरी चीज़ इसने क्या की, दूसरा ये कहता कॉइन बदल देते हैं, करेंसी बदलते नहीं है, ये करो वो करो। सो इसके जो सारे फैसले थे उससे उससे क्या हो गया, इसके दरबारी ही इससे नाराज़ हो गए। तो तब जो पंजाब में दौलत खां लोदी था, इससे हम रिलेट कर सकते हैं ये कब के टाइम की बात हो रही है, जब हमारे सिखिज़्म में गुरु नानक देव जी पहले थे। हम कहते थे ना वो लोधी वंश में जॉब करते थे, सुल्तानपुर लोधी में।
जी मैम।
ठीक है, तो ये तभी का टाइम की बात है।
जी।
तो पंजाब में कौन था? दौलत खान लोधी। सो दौलत खान लोधी ने क्या किया, दौलत, मैं पूरा नहीं लिखूंगी क्योंकि हमारे पास टाइम कम है। सो, दौलत खान लोधी ने क्या किया, उसने बाबर के साथ अप्रोच की कि भैया जी हमारी जो कंट्री में है वो हमारा जो राजा है वो सनक गया है, आप India में आओ और दिल्ली पे राज करो। दिल्ली कैपिटल थी। ठीक है, जब आप कैपिटल पे राज कर लेते हो that means you cover whole the area. ठीक है, तो आप दिल्ली में राज करो और दिल्ली में जीत करके फिर मुझे भी बहुत बड़ी पोजीशन मिल जाएगी और सनकी से हमारा पीछा भी छूट जाएगा।
जी।
ठीक है, सो बाबर India कब आया?
1526 में, ठीक है। तो जब बाबर आया उसकी सेना बहुत कम थी, पच्चीस हज़ार के करीब थी, ठीक है। तो वो जब अपनी सेना लेके आया तो उस, उस जब वो आया इब्राहिम को बताया गया जी वो आ गया है, उसने अपनी सेना वहाँ रख ली। कहाँ रख ली? पानीपत में। कहाँ है पानीपत? जब हम पंजाब से दिल्ली जाते होते हैं, ठीक है। सो जगह का नाम क्या था? पानीपत, ठीक है। तो इब्राहिम को बताया गया कि आपके खिलाफ एक बंदा आया है। सो बाबर क्या, बाबर की भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि बाबर कैसे आया था India में। सो बाबर चंगी, तैमूर खां के वंश को फॉलो, वंश में से आता था, उसका जीन्स वहाँ से थे। तो पहले वो बहुत हार गया था कुछ जंगों में, उसने सब कुछ गवा दिया था। लेकिन एक बार वो किसी माई के पास खाना खाने के, के लिए गया और उस माई ने उसको बताया कि तेरा जो वंश है वो कितना अच्छा है, कितना, कितना तो बहादुर कौम से बिलोंग करता है, you deserve more. उसको इतनी मोटिवेशन मिली कि मैं, मैंने हार नहीं मानी, मैंने फिर से जंग स्टार्ट करनी है।
उसने अपने परिवार के बारे में बताया।
और फिर जब उसकी जंग स्टार्ट होगी तो उसने क्या किया, उसने दोबारा काबुल को फ़तेह किया। काबुल को फ़तेह करने के बाद वो उसका अगला टारगेट क्या था? पंजाब, हिंदुस्तान, ठीक है। तो वो जब आया और इब्राहिम लोदी को बताया गया जी वो बाबर आ गया है। इब्राहिम लोदी कहता वो उसके पास कितनी की सेना होगी, पच्चीस हज़ार सेना, मेरे पास लाख सेना, क्या कर लेगा वो मेरा। उसने वो पहले तो माना ही नहीं, कितने टाइम उसके पास ही नहीं गया। तो that time उस बाबर को क्या मिल गया, मैंने बी लिखी है, पूरा नहीं लिखा। सो बाबर को क्या मिल गया, तब टाइम मिल गया अपनी मैनेजमेंट करने का कि कैसे मैं, कैसे मैं उससे जीतूंगा, क्योंकि मेरे पास सेना कम है, लेकिन फिर भी मैं कैसे। उसने क्या किया, एक, एक साइड पानीपत की, पानीपत का शहर आ गया, एक तरफ उसने डिगिंग कर ली, एक पास, एक तरफ उसने कोर्ट्स के साथ रोब रख ली, उनको रोब लगा के उनको लगा दी, ठीक है। और उसने ऐसे मैनेज किया था कि उसके जो सेना, सेना भी होगी ना, उनको टाइम मिल जाए कि कैसे, कहाँ पे उन्हें बंदूक रखनी है, कहाँ पे क्या करना है, वो ब्यूटी सब वो थके ना, ऐसे ना हो, ठीक है। उसके पास टाइम मिल गया। तो कुछ बीस, बीस I think nineteen और ट्वेंटी डेज़ के बाद इब्राहिम लोदी वहाँ पहुँचा अपनी सेना के साथ। कितनी सेना के साथ पहुँचा? एक लाख सेना के साथ, वन लाख। उसके बाद कितने थे? पच्चीस हज़ार, ठीक है, ठीक है, वन फोर्थ के लेके आए।
वन फोर्थ।
तो जब वो आके देखा, उसने देखा हम तो कहीं से अटैक ही नहीं कर सकते, एक तरफ टोआ, एक तरफ शहर, एक तरफ नदियाँ और एक तरफ वैसे, तो एक ही तरफ बची थी उसके पास हमला करने के लिए। तो वही एक साइड से हो गया, एंड पे क्या हुआ। और दूसरा बाबर का प्लस पॉइंट क्या था, बाबर के पास तब तोप थी, तो तब पहली बार तोप India में ऐसे आई थी और उन्होंने, उनको पास था ही नहीं कि अब हम इससे, इससे कैसे मुकाबला करेंगे, तोप से के साथ क्या करेंगे। तो इन the end किसकी जीत हुई? बाबर की जीत हुई। और दिल्ली पे कौन, कौन सा राज नया आ गया? Mughal का राज। और हमें पता है आगे मुगलों ने कितना आर्किटेक्चरली हमारे कल्चर पे, हमारी और बहुत सारी चीज़ों पे इतना इम्पैक्ट पड़ा, उनकी अपनी एक पूरा कल्चर का एक दौर चला। आज हम लाल किला, ताजमहल, ये सब उनकी देने हैं, ठीक है। बाबर ने भी आते मस्जिद बनाई, वो हम आगे वाले चैप्टर में करेंगे कि उसने कैसे किया, उसके आगे बेटे ने कैसे किया, उसके आगे बेटे ने कैसे किया, ठीक है। तो यहाँ तक हम यही करेंगे, ठीक है।
मैम अगर हमने पूछना हो कि मतलब मेन कारण क्या था उसकी जीत का इस युद्ध में तो कैसे क्या एक्सप्लेन
मेन कारण उसका दिमाग और उसने अपना टाइम यूटिलाइज किया और मोटिवेशन ली। उसने छोड़ा नहीं कि ये ये दिल्ली का राजा है और मैं छोटा हूँ कि मैं जीत नहीं सकूँगा। उसने प्लानिंग की। If you are weak but still you have planning, you have mind, तो आप कुछ भी कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो।
मतलब वन फोर्थ से भी वो जीत गए थे।
वो वन फोर्थ और इब्राहिम लोदी के ट्वेंटी थाउजेंड सैनिक मरे उसमें, जितने उसके पास थे उससे पाँच हजार कम उसके मार के गया वो। ये दुख की बात है कि सैनिक मरे, we are not happy for that, but still मतलब उतना नुकसान करके उसका गया।
ओ my.
और इब्राहिम लोदी की भी मौत हो गई। Thank you.